Hi guys, what's up? I hope you all are doing great. Mommy talkies के एक और नए वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो जल्दी से खुद को इंट्रोड्यूस कर देती हूँ। हाय, मेरा नाम अमृता है और मैं वीडियोस बनाती हूँ बेबी केयर टिप्स पे, products पे, मेरे पर्सनल व्लॉग पे एंड फैशन पे। एंड आज मैं आपके साथ अपना कंप्लीट रिव्यू शेयर करने वाली हूँ LuvLap ब्रांड के हिप्पो BabyBathTub के बारे में और उसके डिटेल फीचर्स के बारे में। दोस्तों, जैसा कि आपको ऑलरेडी पता है कि एज अ पेरेंट्स हमें एक bathtub की ज़रूरत जो है वो हमेशा से रहती है, क्योंकि ऑब्वियसली bathtub यूज़ करने के बाद बच्चों को नहलाना जो है वो काफ़ी आसान हो जाता है। बच्चों की एंड पेरेंट्स के बीच की बॉन्डिंग जो है वो धीरे धीरे इंक्रीज होने लगती है। And at the same time आप बहुत ही सेफली जो है वो अपने बच्चों को नहला सकते हैं। एंड ऑब्वियसली पेरेंट्स के लिए सेफ्टी जो है वो बच्चों की सबसे पहले आती है। अब आइए बात करते हैं LuvLap ब्रांड के हिप्पो BabyBathTub के बारे में और उसकी डिटेल फीचर्स के बारे में। तो नंबर वन फीचर जो मुझे इस Product का पसंद आया कि ये two in one convertible bathtub है। मतलब अगर आप चाहें तो इस bathtub को एज अ बेदर यूज़ कर सकते हैं फ्रॉम स्टार्टिंग, मतलब ज़ीरो से सिक्स मंथ्स के बच्चों को नहलाने के लिए, या अगर आप चाहें तो इस bathtub को एज अ bathtub यूज़ कर सकते हैं सिक्स मंथ्स के बाद अपने बच्चों को नहलाने के लिए। तो ये काफ़ी लंबा चलता है। सेकेंड फीचर जो मुझे इसका पसंद आया कि ये एक्सपैंडेबल है, मतलब आप इसको बहुत आसानी से अपने बच्चों की हाइट के हिसाब से, रिक्वायरमेंट के हिसाब से जो है वो एक्सटेंड कर सकते हैं। And at the same time ये काफ़ी लार्ज है, इसमें स्पेस जो है वो काफ़ी अच्छा मिलता है, मतलब बहुत आसानी से कन्वीनियंटली बच्चे जो है वो bathtub में बैठ सकते हैं एंड आप उनको नहला सकते हैं। यहाँ पे bathtub के साथ साथ यहाँ पे आपको बाथ सीट भी मिलता है, जो कि अगेन मुझे काफ़ी यूनिक फीचर लगा। अगर आप चाहते हैं कि bathtub में बैठ करके आसानी से कंफर्टेबल होकर के बैठ करके आपका बच्चा जो है वो नहाए, तो यहाँ पे बाथ सीट जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इस Product को एज अ बेदर यूज़ करने के लिए आपको सिर्फ इसको हाफ रिक्लाइनिंग पोजिशन में जो है वो एडजस्ट करना है। एंड अगर आप इस Product को एज अ bathtub यूज़ करना चाहते हैं तो इसको कंप्लीटली अनफोल्ड कर लीजिए इसको bathtub में कन्वर्ट करने के लिए। इसमें आपको Anti-Skid Legs मिलते हैं and slip resistant arm rest मिलते हैं, जो कि सेफ्टी वाइज अगेन मुझे काफ़ी अच्छा फीचर लगा, मतलब फिसलते बिल्कुल नहीं है एंड बच्चों के लिए एब्सोल्युटली सेफ है। And at the same time यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट कर्व्ड एजेस मिलते हैं, जो कि अगेन मुझे सेफ्टी वाइज काफ़ी अच्छा फीचर लगा, मतलब बच्चे जो है वो काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल होकर के इस bathtub में नहा सकते हैं। उसके साथ साथ यहाँ पे आपको ड्रेन प्लग भी मिलता है, जिससे पानी जो है वो बहुत आसानी से ईजिली जो है वो बाहर निकल सकता है। तो अगर आपको you know बच्चों को नहलाने के टाइम पे पानी जो है वो ड्रेन आउट करना है या फिर पानी जो है वो रिफिल करना है, तो इस सिचुएशन में ये काम करना जो है वो काफ़ी आसान हो जाता है ड्रेन प्लग होने की वजह से। इस bathtub का जो मुझे यूनिक फीचर लगा एंड मुझे पता है एज अ पेरेंट्स ये हमारी रिक्वायरमेंट भी होती है, वो होता है स्पेस। तो इस bathtub को बहुत ही कन्वीनियंटली फोल्ड कर सकते हैं, बहुत you know compact fold हो जाता है ये। तो अगर आप चाहें तो फोल्ड करके इसको बहुत आसानी से अपने वॉशरूम में कहीं पे भी you know रख सकते हैं, कहीं पे भी स्टैंड कर सकते हैं। इसको फोल्ड करना भी काफ़ी आसान है। फोल्ड करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ऊपर से सिर्फ हल्का सा पुश करना है। पुश करने के बाद आप इसके लेग्स को फोल्ड कर लीजिए एंड इस तरीके से बहुत आसानी से फोल्ड हो जाएगा।
अब आप जहाँ पे भी चाहें इसको आसानी से फोल्ड करके जो है वो रख सकते हैं। ये bathtub काफ़ी high quality, durable and soft feel material से बना है, जो कि इस bathtub को काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट बनाता है, जिससे होता है क्या, बच्चे अगेन काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल फील करते हैं एंड आप बहुत आसानी से अपने बच्चों को जो है वो नहला सकते हैं। उसके साथ साथ ये bathtub काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है एंड इसको क्लीन करना भी काफ़ी ज़्यादा आसान है। इस bathtub का जो मुझे सबसे ज़्यादा यूनिक एंड बेस्ट फीचर लगा कि इसमें आपको सेंसिटिव टेम्परेचर प्लग मिलता है, जिससे होता क्या है, bathtub के अंदर आप देखेंगे एक ब्लू कलर का प्लग है जो कि ड्रेन के जस्ट ऊपर ही है, जिससे होता क्या है, फॉर एग्जांपल अगर आपने गलती से बहुत गर्म पानी जो है वो उसमें डाल दिया तो गर्म पानी जाते के साथ इसका जो कलर है वो धीरे धीरे चेंज होने लगेगा, वाइट कलर में कन्वर्ट हो जाएगा, जिससे आपको फटाफट पता चल जाएगा कि पानी जो है वो गर्म है, जो कि बच्चों के लिए ऑब्वियसली सेफ्टी एस्पेक्ट को यहाँ पे जो है वो कवर करता है। उसके साथ साथ इसमें आपको स्क्रैच रेसिस्टेंट भी मिलता है, जो कि इस bathtub को काफ़ी ज़्यादा ड्यूरेबल एंड लॉन्ग लास्टिंग बनाता है। दोस्तों ओवरऑल ये bathtub जो है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। मतलब बच्चों को नहलाने के लिए सेफ्टी एस्पेक्ट को तो इसने सारे कवर किए ही हैं and at the same time बच्चों को बिठा करके इसमें नहलाना जो है वो काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाता है। मेरा बेटा आयांश खुद इसको बहुत ज़्यादा पसंद करता है। आपको ये Product जो है वो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा एंड अगर आपको ये Product पसंद आया होगा एंड अगर आपको ये खरीदना हो तो अमेजॉन पे अवेलेबल है, साथ ही साथ ही LuvLap के साइट पे अवेलेबल है, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अगर आपका आज के वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो हमेशा की तरह आप मुझे कमेंट करके कभी भी पूछ सकते हैं। I will definitely get back to you. दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। हम इसी तरह की वीडियोस जो हैं वो आपके लिए बनाते रहते हैं। आप सब्सक्राइब करेंगे तो हमें मोटिवेशन मिलेगी आपके लिए और अच्छे और बहुत प्यारे वीडियोस जो हैं वो बनाने के लिए। तो इसी के साथ दोस्तों मैं बता आज का वीडियो खत्म करती हूँ और मैं मिलती हूँ आपको अपने अगले वीडियो में कुछ नए इन्फॉर्मेशन एंड टिप्स के साथ। तब तक के लिए दोस्तों happy parenting and bye bye.